अब श्रिवान सीवा ने कहा कि वई ये बाकी सारे राज्यों के अंदर भी रूट आप लेंगे मैं माने सदस्य सीवा जी को और सारे सदन को आस्वस्त गरना चाहता हूं बाकी कोई राज्य में 370 नहीं है इस प्रकार की विशिष्ट परिस्तिती भी नहीं है देर सारे देर स ते शंबार विभाजन आजादी के बाद हुए हैं हमने भी ours हमने उत्राखन बनाया हमने जारकण बनाया हमने छतीति-श गड़ बनाया आपने अंड्रओ और तेलंगणा बनाया और मुझे इतने सारे सलाह देते हैं मन्नेवर मैं उनको आंड्रओ तेलंगणा के डिविजन का धुष्चे जरा आख बन करकर याद करें कैसे करा था मैं तो स्रीफ उस दिन आज भी लाया आज प्रारिक करने का आगरे किया आपके विश्यसादार क्या उक्योप करके मुझे अनुमती दे दी पुर्पा हो गई आपकी तो मैं बिलपास कर रहा हूं आपने तो सार्जन्ट से उठाकर सबको बाहर डाला दर्वाजे बंद करें टीवी बंद करा और उसके बाद में अंडरोवर तेलंगणा बनाया था जो आज में ने लिए तो हमें मत समझाईए कि किस तरह से होता है मनेवर गुलाम नभी आजाद साब ने कहा कि हजारों विद्वा हुई है कस्मीर की 370 को बचाने के लिए 370 को बचाने के लिए कम विद्वा हुए गुलाम नभी आजाद साब विद्वाये जरूर हुई है 41,000 से ज़्यादा लोग मारेगे हुई है मगर 370 के कारण है और मैं सपस्ट संदेश देना चाहता हूँ गाटी के लोगों को 70 साल तक 370 के साथ जीए ये 370 के वादो को कॉंग्रेस सरकारों ने बार बार दोहराया गुम्रा किया मैं कहता हूँ मैं 5 साल दी दीजिए हम कस्मीर को देश का सबसे ज़्यादा विक्सित राज्य बनारे है मैं कस्मीर गाती के युवाओ को कहना चाहता हूँ भरोसा करिए नरेंद्र मोदी जी की सरकार पर कुछ नहीं होने वाला कि बर्गराल रहे हैं गुम्रा कर रहे हैं जो आपको कहें अपनी पॉलिटिक्स के लिए कर रहे हैं उनकी मत सुनिए मैं कहना चाहता हूँ आपके माध्यम से मानेवर कस्मीर के युवाओ को कि एक 5 साल के अंदर कस्मीर के अंदर परिवर्टन आएगा तब जाकर आपको मालूम पड़ेगा कि 70 साल जो चीज को लेकर निकले वो चीजी ठीक में तब जाकर मालूम पड़ेगा मानेवर